वनकम, वंदनम, स्वागतम, नमस्ते, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम। हेलो दोस्तों, मैं आपकी प्रिय दोस्त प्रियंका आप सभी का स्वागत करती हूँ Gargi Classes के Indian Express के Editorial आइडिया और एक्सप्लेनेशन पेज की डिस्कशन पे। आज डेट है 30th April, Tuesday है। तो देख लेते हैं आज आर्टिकल में क्या-क्या हैं इश्यूज़। तो देखिए, एक आर्टिकल आपका जो है प्रज्वल जो एमपी हैं रेवाना, जो कि तेलंगाना कॉन्स्टिट्यूएंसी से हैं, सॉरी कर्नाटका कॉन्स्टिट्यूएंसी से हैं, हसन से, ठीक है, हसान से, लोकसभा के कॉन्स्टि लोकसभा के ये मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है, ठीक है, लोकसभा में। तो अभी क्या है, आपने कल न्यूज़ काफ़ी देखा होगा न्यूज़ चैनल्स में भी, इन पे जो है सेक्सुअल असॉल्ट का जो है केस लगा है, ठीक है, बहुत सारे। अब जैसे वो तो खैर प्रूव होना है कि देखते हैं आगे केस चल रहा है, इस पर पिटिशन फाइल्स हुई हैं, काफ़ी ज़्यादा वुमेंस एनजीओ की तरफ से काफ़ी केसेस आए हैं इनके ऊपर सेक्सुअल अब्यूज़ के बारे में, कि वुमेंस को इन्होंने डिसरिस्पेक्ट तरीके से जो इनके घर में जो लेबर्स होते हैं उनके साथ मिसबिहेव किया है। तो यहाँ पे जो है राइटर एक चीज़ ये बता रही हैं कि सोसाइटी में आज भी जो है कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा वुमेंस को जो है टारगेट किया जाता है, ये एक सिंबल है पेट्रियार्कल सोसाइटी का, ठीक है। तो इस चीज़ को यहाँ पे थोड़ा सा रेस कंसर्न कर रही हैं और यहाँ राइटर जो हैं ये फोकस करना चाह रहे हैं कि अब जैसे अगर आप बात करोगे कि पॉलिटिकल में जो है रिजर्वेशन वुमेंस की, तो पंचायत और लोकल अर्बन में जो है 1990 से ही रिजर्वेशन दिया गया है, लेकिन अभी भी अगर करंट सिचुएशन देखोगे तो 15% के आसपास ही है वुमेंस का रिजर्वेशन, है ना, 15% ही रिप्रेजेंटेटिव है वुमेंस, है ना। और अभी जो है रिसेंटली जो है लास्ट ईयर पार्लियामेंट में जो है एक reserve women reservation bill pass करने के बाद इस चीज़ पे जो, जो है धीरे धीरे फोकस किया जा रहा है, कंपलसरी हो गया 33% रिजर्वेशन इन लोगों के लिए, वुमेंस के लिए, ठीक है, पार्लियामेंट के अंडर में। तो इस चीज़ को बता रहे हैं। तो हमें यहाँ पे जो है राइटर बता रहे हैं कि यहाँ पे देखिए इस चीज़ के साथ साथ हमें ट्रांसफॉर्म करने की ज़रूरत है एक टूवर्ड सोसाइटी में भी, कि जो पार्टीज़ हैं, जितनी भी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, वो अपने डिसीजंस में वुमेंस को जो है प्रायोरिटाइज रखें, ठीक है, एक उनको भी जो है वर्क में एक पार्टिसिपेशन के फॉर्म में देखा जाए, ना कि जेंडर बायस्ड या जेंडर अब्यूज़ जैसी चीज़ें ना हो, इस चीज़ की अश्योरिटी रखें, ठीक है। अब वो टाइम आ गया है जहाँ वुमेंस को इक्वली जो है आपको ट्रीट करने की ज़रूरत है, क्योंकि वो भी जो है एक अपना जो है कॉन्ट्रीब्यूशन दे सकती हैं इस कम्युनिटी, इस, इस सोसाइटी में, ठीक है। तो उसी के बारे में जो है बाकी देखते हैं केस इसका क्या है, आगे आर्टिकल्स आते हैं तो, तो ये एक बेसिक था। नेक्स्ट आर्टिकल में चलते हैं। तो देखिए यहाँ पे राइटर जो अशोक लवासा जी हैं, इन्होंने इलेक्शन कमीशन के जो मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट है, जो इलेक्शन कंडक्ट होने के एक महीने पहले लगता है, उसके बारे में बताया गया है, ठीक है। तो यहाँ पे ये बता रहे हैं कि जैसे अगर आप बात करोगे कि mode model of code of conduct जो है ये इलेक्शन से पहले लगता है, ठीक है, और इलेक्शंस जो है कभी भी डेमोक्रेसी से आप अलग नहीं कर सकते हो, ठीक है, ये डेमोक्रेसी जो है वह इलेक्शंस होगा ही होगा, है ना। और तो यहाँ पे एक चीज़ बता रहे हैं कि देखिए कोई भी जो कैंडिडेट होगा कोई भी जो यहाँ पे कंटेस्ट कंटेस्टेंट जो होगा उससे जो है इस इलेक्शंस के रियलिटी से रूबरू होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि ये कितना रफ़ और जो है ये हमेशा अपने आप को रे, रेडी रखे कि इलेक्शंस का जो रिज़ल्ट है वो कुछ भी आ सकता है, पॉजिटिव भी आ सकता है और नेगेटिव भी आ सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे राइटर ये बताना चाह रहे हैं कि जो चीज़ इस चीज़ के लिए रेडी नहीं है, जो भी इंसान इस चीज़ के लिए रेडी नहीं होता वो बहुत बड़ा जो है एक डिस्ट्रेस फीस कर सकता है कंटेस्टेंट स्पेशली। तो क्या इसमें डेमोक्रेसी में जो है जो कंटेस्टेंट होते हैं उनकी क्या थिक स्किन होनी चाहिए, या जो जिनकी लाउड वॉइस है क्या उन्हीं को ही जो है कंसाइंस किया जाता है या उन्हीं को ही जो है एक लीडर के फॉर्म में देखा जाता है। तो ये क्वेश्चन मार्क से शुरू कर रहे हैं राइटर यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे जो है राइटर एक कंटेक्स्ट का यूज़ कर रहे हैं कि जब प्राइम मिनिस्टर थे जवाहरलाल नेहरू, उन्होंने अपनी बुक में द डिस्कवरी ऑफ इंडिया में लिखा था जब जब हमारे पास इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया भी नहीं थी और ना ही एमसीसी एग्जिस्ट करती थी, ठीक है। तो ये चीज़ जो है ये कब लिखा था, ये जो पैराग्राफ है ना जो हमने अभी बताया कि डेमोक्रेसी में इलेक्शंस को अलग नहीं कर सकते हैं और इंसान को जो भी कंटेस्टेंट होगा उन्हें रूबरू हो हो जाने की ज़रूरत है, ये चीज़ डिस्कवरी ऑफ इंडिया में लिखी गई है प्राइम मिनिस्टर के द्वारा उस समय, ठीक है। और अब जो है एमसीसी आ गया है 1950 के बाद, तो एमसीसी अप्लाई हो गया था। एमसीसी जो कि इलेक्शंस में जो पॉलिटिकल पार्टी जो कंटेस्टेंट होते हैं उन्हें क्या करना है, किस किस बेसिस पे वो जो कैंडिडेट्स होती हैं उन सब चीज़ों को जो है इसी के मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट में जो है कवर किया जाता है, ठीक है। काफ़ी लंबा टाइम हो चुका है इसको इन्फोर्स में लाते हुए, ठीक। और इसमें जो है इसमें देखिए बताया जा रहा है कि एमसीसी जो है डूज और डोंट्स बताती है कि क्या क्या करना चाहिए रिगार्डिंग जैसे कैंपेन के टाइम पे, जैसे सबसे पहले केरला में शुरू हुआ था, ठीक है, उसमें ये चीज़ बताई गई थी कि क्या क्या आपके जो है प्रोसेशंस होंगे, क्या स्पीचेस, स्लोगन, पोस्टर्स क्या होंगे 1960 के आसपास। उस समय जो चीफ ऑफ इलेक्शन कमिश्नर थे वो के वी के एम सुंदराम थे, ठीक है। और उसके बाद 1968 में जो इलेक्शन कमिश्नर बने वो एस पी सेन वर्मा जी बने थे, ठीक है। और उन्होंने जो है काफ़ी ज़्यादा स्टैंडर्ड जो है काफ़ी ज़्यादा बढ़ाया एमसीसी का, और इन्होंने इंश्योर किया free free and fair elections जो हैं वो कंडक्ट कराना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। लेकिन उसके बाद जो है 1979 में जो election commissioner of India chief बने थे वो तो एस एल सब शकधर जी थे, ठीक है। और उसके बाद से जो है राइटर बता रहे हैं कि काफ़ी हद तक चीज़ें जो है बदल गई, पॉलिटिकली पॉलिटिकली जो है चीज़ें ज़्यादा जो है यूज़ होने लगा और पोजीशंस का अब्यूज़ होने लगी, ठीक है। और 1991 में अगर आप बात करोगे एमसीसी जो है कंसोलिडेटेड हो गई इस चीज़ में कि ये एक तरीके से मास डिस्ट्रक्शन के फॉर्म में यूज़ हो रहा है। That means जैसे धीरे धीरे टाइम जैसे जैसे बीतता गया तो एमसीसी का जो रिकॉर्ड था, that means ये जो है फ्री एंड फेयर इलेक्शन कराती है, वो कहीं ना कहीं जो है डाइल्यूट होती हुई भी दिख रही थी नाइनटीन नाइन्टीज़ तक आते आते, ठीक है।
अब इन्होंने बोला, राइटर बता रहे हैं कि लेकिन हाँ, ऑल्दो जो आपका पॉलिटिकल इन्वायरमेंट है वो काफ़ी ज़्यादा कंट्री में शार्प हो चुका है, लेकिन इसकी जो एफिशिएंसी है ये भी काफ़ी ब्लंट होती हुई दिख रही है। क्यों? क्योंकि अगर आप बात करोगे जैसे कि इसमें बताया है कि बहुत सारे पॉलिटिकल पार्टी के लीडर्स ने ना इनका जो है कहीं ना कहीं एज अ फायर पावर के फॉर्म में, प्रेस्टीज के फॉर्म में जो है इसको यूज़ करने की कोशिश करी है, ठीक है। कहीं ना कहीं जो है पैसे के दम पे जो है अपनी मसल्स और अपनी टेक्नोलॉजी को जो है अपने फेवर में करने की कोशिश की और काफ़ी हद तक एमसीसी को एज अ हायर प्रीमियम के फॉर्म में भी जो है दिखाया गया। जैसे एग्जांपल अगर बता दें, जैसे एमसीसी में क्या होता है, जैसे चीफ इलेक्शन कमिश्नर होता है ना, कई बार वो किसी पार्टी के टूवर्ड्स ज़्यादा टिल्टेड होता है, तो वो पार्टी अगर किसी ऑपोजिशन पार्टी के अगेंस्ट में कुछ बोलती है तो MCC mode mode of codal code of conduct में, model of code of conduct के अगेंस्ट में ही बोला है उस पार्टी ने, तब भी जो है एक्शंस ना उठाना जो है कहीं ना कहीं ये टिल्टेड जो है प्रोविजंस दिखाता है, ठीक है। खैर इसके साथ साथ जो अगर हम बात करें, लेकिन राइटर बता रहे हैं कि फिर भी जो है एमसीसी ने अपना ज़्यादा अपना जो स्ट्रेंथ है उसको इतना ज़्यादा ज़ाया नहीं किया है, लेकिन हमें जो है इसको रीमॉडल करने की ज़रूरत है ताकि ये नॉट डिस्क्रिमिनेटरी मैनर में आए, ठीक है। अपना जो मेन काम है वो डिसिप्लिन के साथ जो पब्लिक डिस्क्लोज करने का, उस चीज़ को जो है वो आगे बढ़ाए, ठीक है। तो इस चीज़ के लिए इन्होंने बोला है, राइटर ने कहा है इसमें एक बहुत बड़ा ज़रूरी चीज़ जो है एमसीसी में चेंजेस करने की वो ये है कि अगर कोई गलती करता है, अगर वो ट्रांसपेरेंट नहीं है, ठीक है, या फिर जैसे फॉर एग्जांपल अगर वो जो है अपनी जो स्पीच है वो इस तरीके से जैसे, जैसे भड़काऊ भाषण देना या फिर कास्ट बेस्ड जो है वोटिंग को कलेक्ट करना, ठीक है, या फिर अब्यूजिव लैंग्वेज का यूज़ कर करा जा रहा है पॉलिटिकल पार्टीज़ के द्वारा, या ओपोनेंट को जो है सुनाया जा रहा है, या किस तरह से इस तरीके से जो चीज़ें हैं जो आपके लोगों के चीज़ों को हार्म कर रही है, फीलिंग्स को हार्म कर रही है, तो उससे क्या है कि एक्शन तुरंत उठना चाहिए, ठीक है। इसमें जो है प्यूनिटिव एक्शन जो है स्पेसिफिक प्यूनिटिव एक्शंस उठने की जो है ज़रूरत है, ठीक है। और इसके साथ साथ जो है इन्होंने ये बात बोली है जो एक्शंस होने चाहिए वो बहुत ज़्यादा सिवियरली होना चाहिए। जैसे फॉर एग्जांपल के लिए इन्होंने बोला है कि अगर मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट लग गया और उसके बाद किसी ने वायलेशन किया है तो पहले केस में पहली बात तो जो उसका कैंपेन करना है, कोई भी पॉलिटिकल पार्टी हो अगर वो कैंपेन कर रहा है तो उसको स्पेसिफिक पीरियड के लिए बंद कर दिया जाए क्योंकि उसने मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट को जो है वो उल्लंघन किया है। दूसरा जो है अगर वो दोबारा करते हैं तो बैन कर दिया जाए एक लंबे टाइम के लिए। अगर उससे भी ज़्यादा जो है तीसरी बार अगर देखा गया उन्हें गलत काम करते हुए तो इसमें क्या है पॉलिटिकली जो है एंटायर जब तक MCC model code of conduct लगा रहेगा तब तक जो है उस पूरे पार्टी को जो है फ्रीज कर दिया जाएगा कि कैंपेन आप नहीं कर सकते हो, ठीक है। तो इस जैसी चीज़ों से क्या होता है कि लोगों में जो है एक इंटरेक्शन बढ़ता है, इन जैसी चीज़ों से वायलेशंस कम होती हैं, ठीक है। एमसीसी की तो सर्टेन, और अगर ऐसा लग रहा है कि इससे भी ज़्यादा है तो सर्टेन टाइम पीरियड के लिए उस पॉलिटिकल पार्टीज़ में जो है सिवियर एक्शन उठाने की जो है बात करी गई है, ठीक है। खैर इसके साथ साथ जो है इसमें यह भी बोला गया है कि जैसे अगर कोई इंडिविजुअल भी अगर जो है किसी चीज़ के लिए रिस्पॉन्सिबल है, ठीक है, तो उस पर भी जो है एक्शंस उठाए जाना चाहिए। क्योंकि अगर जैसे ट्रैफिक रूल्स होते हैं उसमें जो ड्राइवर होता है उसकी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि ट्रैफिक के जो रूल्स है उसको फॉलो करे, चाहे उसके साथ बैठे जो पैसेंजर्स हैं, that means वैसे ही जो एक लीडर होता है उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती, होती है कि अपने पार्टीज़ के मेंबर्स को जो है अपने साथ लेकर चलें, ठीक है। तो इस चीज़ पर फोकस करा गया है, इस पर कहा है कि इस पर काम करने की ज़रूरत है, ठीक। इसके साथ साथ जो है और अगर जैसे अगर इन पार्टीज़ की, ठीक है, MCC model code of conduct लग गया और वो कैंपेन कर रहे हैं और स्टार कैंपेन में अगर ऐसा पता चलता है कि वो एमसीसी का वायलेशन कर रहे हैं, तभी जो है तब भी, भी जो है प्यूनिटिव इनिशिएटिव उठाने चाहिए। और इसमें स्पेशली जो है अगर इलेक्शन कमिश्नर जो, जो सिंबल को रिजर्व करके रखती है, ठीक है, वो जो है वापस ले सकती है। और इसके लिए मतलब that means ये है कि इनिशिएटिव जो है ऑफेंडर्स इंडिविजुअल के रिगार्डिंग भी जो है एक्शंस तुरंत के तुरंत होने चाहिए, यानी ज़्यादा जो है लिबरलाइज्ड चीज़ें ना फॉलो हो, ठीक है, जिससे fair and fair free elections हो सके। और अगर कोई पता चलता है कि ये चीज़ें प्यूनिटिव एक्शंस उठाने हैं तो विद इन अ 72 आवर्स के अंदर जो है उस पर जो है एक्शंस उठाया जाए, ठीक है, उसको आ, किया जाए केस को। और आगे जो है अगर वो ज़्यादा ही है तो पेनल्टीज़ भी लगाई जाए, ठीक है। तो इस तरीके से जो है बार बार ये बता रहे हैं। और जिसका जो भी क्राइम है उसको इलेक्शन कमिश्नर के जो वेबसाइट है उसके डेटाबेस पे पूरा जो है लिस्टेड इन्फॉर्मेशन डाल देनी चाहिए, ताकि पब्लिकली जो है सबको पता चले कि किसका क्या है और क्या एक्शंस उठाए गए हैं, ठीक है। तो इस तरीके से जो है राइटर इसके अलावा ये भी बता रहे हैं कि कुछ लॉ इन्फोर्समेंट जो होते हैं वो भी डायरेक्टली प्रोविजंस जुड़े होते हैं एमसीसी के तहत। तो यहाँ पे अगर बाई चांस इलेक्शन कमिश्नर भी जो है ये बता ना पाए कि बाय अगर कोई गलती हुई है मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट में और वहाँ अगर इलेक्शन कमिश्नर भी जो है एक्शन ना उठाए तो कुछ लॉ इन्फोर्समेंट को जो है यहाँ पे स्ट्रिक्टली जो है एक्शंस उठाने की ज़रूरत है, ठीक है। तो इस तरीके से जो है यहाँ पे पॉलिटिकल पार्टीज़ की जो है यहाँ पे ओवरऑल, चाहे भले राइटिंग हम बताना चाह रहे हैं कि भले हम कितना ही जो है स्ट्रिक्ट हो जाए, लेकिन ये डिपेंड करता है पॉलिटिकल पार्टीज़ का जो कैरेक्टर है, यानी उनका जो नेचर है वो पार्टी पार्टीज़ के थिंकिंग का, ये भी मैटर करता है काफ़ी ज़्यादा। लेकिन खैर इसके अलावा भी जो है यहाँ ये बताना चाह रहे हैं मेन काम जो है बिना डिस्क्रिमिनेशन के, बिना बायस के यहाँ डिसीजंस लिया जाए, ताकि क्रेडिबल मैनर्स के साथ जो है आप पब्लिक कॉन्फिडेंस को मेंटेन करके free and fair elections conduct करवा सको, ठीक है। तो यहाँ पे जो है राइटर कह रहे हैं कि देखिए यहाँ पे जो है मॉडल कोड की पे ज़्यादा ट्रस्ट नहीं है, ट्रस्ट है लोगों को मॉडल लीडरशिप पे। और इसी बात को जो है डोमेस्टियन जो करके एक लीडर है उन्होंने ये बात बोली थी, अगर आपके पास अगर अच्छा जो है कंडक्ट या अच्छा जो मीन, अगर आप अच्छा कैरेक्टर नहीं है और आप बहुत सेल्फिश और जो है पॉल्ट्री हो, तो आपके पास चाहे कितना ही हो, ठीक है, तो आप खुश नहीं होगे, आप जो है चैलरस नहीं होगे, क्योंकि इंसान के जो एक्शंस होते हैं ना वो उसके कहीं ना कहीं स्पिरिट पे ही डिपेंड होती है। उसकी स्पिरिट जिस तरीके से होगी, अगर स्पिरिट उसकी फॉल्टी होगी तो उसके एक्शंस भी फॉल्टी ही होंगे, ठीक है। तो इस तरीके से मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट के लिए जो है बात बोली है। इसमें ये जीएस पेपर टू का जो है मेंस पर्सपेक्टिव से ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये आर्टिकल, ठीक है। तो नेक्स्ट आर्टिकल पे चलते हैं।
देखिए इस वाले आर्टिकल में क्या है आपको पता होगा, अभी रिसेंटली हमने आर्टिकल्स पढ़ा था कि फसाई, फसाई को ये बात बोली गई है कि जो नेस्ले की कंपनी है उसमें हाई शुगर कंटेंट रहता है और स्पेशली जो छोटे बच्चों को छः से अठारह मंथ के बच्चों को दिया जाता है, जैसे सेरेलेक है या और भी फूड आइटम्स है उसमें बहुत ज़्यादा हाई शुगर होता है, है ना, ये बात उठी। और अभी जो है रिसेंटली क्या हो रहा है कि काफ़ी ज़्यादा यूरोपियन यूनियंस से और यूएसए जैसी कंट्रीज़ से और इवन सिंगापुर और हांगकांग ने क्या कंसर्न रेज किया है कि इंडिया की जो एमडीएच है और जो एवरेस्ट मसाले होते हैं ना, उनमें जो है प्रॉब्लम है किसकी, उनमें प्रॉब्लम है सैलेमोन कंडेम कंडेमिनेशन की। सैलेमोनेला क्या होता है, सैल्मोनेला ये है ना एक बैक्टीरिया होता है, ठीक है। ये बैक्टीरिया किससे निकलता है, जो एनिमल्स के या बर्ड्स के जो फीकल होते हैं ना उससे रिलीज़ होता है। तो उन्होंने बोला है कि मसालों में इनके फीकल्स मिलने के एविडेंस देखे गए हैं और इससे क्या होता है कि स्टमक का स्टमक की प्रॉब्लम होती है, ठीक है, फूड जो है फूड पॉइजनिंग होने के चांसेस होते हैं। तो ये चीज़ जो है सिंगापुर, हांगकॉन्ग और भी कंट्रीज़ ने ये बात उठाई है। और इससे पहले that means यहाँ क्वेश्चन मार्क किसका निकल जाता है, फसाई का, क्योंकि यही मेन फूड बिजनेस रेगुलेटर है इंडिया का, चाहे वो इंपोर्ट करने का हो चाहे वो एक्सपोर्ट करने का हो, ठीक है। और यूएसए ने तो सीधा सीधा ये कंसर्न रेज किया है कि यूएसए का जो आपका आ, एक ये होता है, एक मिनट, यूएसए का जो सैनिटरी स्टैंडर्ड्स होते हैं, यूनाइटेड स्टेट्स का जो फूड डिपार्टमेंट है, जैसे हमारा फसाई है वैसे ही यूएसए का है, उसका सैनिटरी स्टैंडर्ड्स को जो है इंडिया ने फॉलो नहीं किया है, कहीं ना कहीं लो है, तो इस वजह से जो है चीज़ें बहुत ज़्यादा कंसर्न उठ गई हैं। और यूएसए के साथ साथ जो है आपके यूरोपियन यूनियन हो गए, ठीक है। तो ये यहाँ ये बोला गया है कि फसाई ने कहीं कहीं ना कहीं जो है लापरवाही करी है अपने स्टैंडर्ड्स को मेंटेन करने में जो फूड्स एक्सपोर्ट होते हैं, ठीक है। और अगर हम फसाई की बात करेंगे तो फसाई बिगिन हुआ था 2008 में, ठीक है। इसका काम क्या, इनैक्टमेंट हुआ है ये food safety and standard act के तहत। और अब जैसे क्या है, ये मेनली इंडिया के कंपनीज़ के साथ साथ नेस्ले और कैडबरी के साथ में मिला हुआ है। बहुत सारे मल्टीनेशनल कंपनीज़ भी फसाई के अंडर में ही आते हैं। अब जैसे फॉर एग्जांपल नेस्ले के प्रोडक्ट अगर इंडिया के कंज्यूमर के हिसाब से आ रहा है तो वो फसाई के अंडर में ही है ना। अब जैसे हम ये मानते हैं कि जो सेरेलैक है वो इंडिया में मिल रहा है, तो भले जो नेस्ले बना रहा है, नेस्ले बना, जैसे नेस्ले कंपनी की सेरेलैक है, ठीक है, सेरेलैक है, लेकिन ये अंडर तो फसाई के द्वारा ही निकाला जा रहा है ना, क्योंकि रेगुलेशन तो यही निकाल रहा है। तो क्वेश्चन मार्क यहाँ फसाई के इंस्टीट्यूशंस पे लग रहा है कि इनके जो बेंच मार्क्स हैं वो किस तरीके से हैं कि यहाँ पे जो फूड्स बाहर की कंपनी से आ रहे हैं और जो ये चीज़ें भेज रहे हैं एक्सपोर्ट करके, दोनों ही जो हैं फॉल्टी हैं, ठीक है। और तो यहाँ पे एक बात आ गई है। और इवन यहाँ पे जो है फसाई के पास मैंडेटेड भी है, ये चीज़ कई बार बोली गई है कि जितने भी बिजनेस है उन्हें एजुकेट किया जाए फूड सेफ्टी के बारे में, कंज्यूमर्स को भी जो बताया जाए लेबलिंग के बारे में। और इवन कई बार जो है, ये पहली बार नहीं, बहुत बार जो है फसाई पे एक्शंस उठाए गए हैं कि बहुत सारे फूड्स में लेबलिंग ही नहीं होती, और लेबलिंग होती भी तो ढंग से सही तरीके से नहीं होती है, ठीक है। तो अब चीज़ जो है ये इस तरीके से केस उठाए। अब देखो आगे क्या होता है कि अब ये बहुत बड़ा मुद्दा उठ गया है और इस पर रिसर्च चल रही है। अब फसाई ने जो है अब मसाला एमडीएच का जो मसाला है और जो एवरेस्ट का मसाला है इस पर अब जांच करना शुरू किया है। देखते हैं आगे क्या एक्शन उठाया जाता है, लेकिन ये इंटरनेशनल मार्केट पे एक बहुत बड़ा जो है कंसर्न रेज करता है इंडियन इकोनॉमी के लिए। खैर नेक्स्ट आर्टिकल पे चलते हैं। देखिए नेक्स्ट आर्टिकल जो है मदर और मदर और बेबी के केयर पे है। आपको पता होगा कि हमने दो तीन आर्टिकल्स इसमें कंटिन्यूसली भी करे हैं, लेकिन इस पे वापस बात चलती है। तो राइटर यहाँ एक कंसर्न रेज कर रही है कि अगर हम ओवरऑल ग्लोबल की भी बात करते हैं तो बच्चे को केयर करने की बात किस पे आती है जब तक वो अनटिल अडल्ट नहीं हो जाते हैं। और इंडिया जैसे अगर नेशंस में टिपिकली देखा जाए तो वो मदर पे ही जो है पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी उठती है, ठीक है। तो यहाँ पे राइटर जो है ये बताना चाह रही हैं कि अगर जैसे गवर्नमेंट के द्वारा भी अगर देखोगे तो जो गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं उन्हें सीसीएल यानी चाइल्ड केयर लीव मिलता है। जब तक आपका बच्चा 18 साल तक नहीं हो जाएगा आप टोटल 730 दिन की जो है छुट्टी ले सकते हो, और ये मैटरनल लीव के अलावा है, ठीक है, अबव मैटरनल लीव के अलावा है ये। तो राइटर यहाँ पे देखिए ओवरऑल आर्टिकल में क्या है ना, कंसर्न रेज ये कर रही हैं कि अब जैसे आप अगर गवर्नमेंट एम्प्लॉयर, आप, आप गवर्नमेंट एम्प्लॉयर में ये सीसीएल है, ठीक है, अगर प्राइवेट सेक्टर में बात करोगे तो जहाँ पे दस एम्प्लॉय से ज़्यादा होंगे वहीं पर जो है सीसीएल अप्लाई होगा। गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं उन्हें सीसीएल यानी चाइल्ड केयर लीव मिलता है। जब तक आपका बच्चा 18 साल तक नहीं हो जाएगा आप टोटल 730 दिन की जो है छुट्टी ले सकते हो, और ये मैटरनल लीव के अलावा है, ठीक है, अबव मैटरनल लीव के अलावा है ये। तो राइटर यहाँ पे देखिए ओवरऑल आर्टिकल में क्या है ना, कंसर्न रेज ये कर रही हैं कि अब जैसे आप अगर गवर्नमेंट एम्प्लॉयर, आप, आप गवर्नमेंट एम्प्लॉयर में ये सीसीएल है, ठीक है, अगर प्राइवेट सेक्टर में बात करोगे तो जहाँ पे दस एम्प्लॉय से ज़्यादा होंगे वहीं पे जो है सीसीएल अप्लाई होगा, ठीक है, या मैटरनल लीव वगैरह चीज़ें जो है अप्लाई होंगी। लेकिन बुरी बात यह है कि इंडिया में 90 परसेंट जो फर्म्स है जो प्राइवेट चल रही है ना, उसमें 10 से कम ही जो है लोग काम करते हैं। और ऊपर से जो है यहाँ पे एक चीज़ हो गई कि गवर्नमेंट में भी कितनी वुमेंस काम करती हैं, बहुत कम हो गई, प्राइवेट सेक्टर में भी कम है, तो रेस्ट ऑफ द वुमेन्स है उनका क्या, ठीक है। तो यही आर्टिकल जो है पूरे आर्टिकल में वुमेंस के बारे में जो है कंसर्न रेस कर रही हैं राइटर, ठीक है। तो यहाँ पे जो है राइटर ये बोल रही हैं कि देखिए अब जैसे छुट्टी है first six month of after birth के बाद मिलता है ये, ठीक है, स्पेशली। लेकिन अगर हम फादर की बात करते हैं तो फादर को तभी मिलता है जब वो सिंगल फादर हो, ठीक है, अदरवाइज नहीं मिलता है, ठीक। इसके साथ इसके साथ साथ जो है राइटर यहाँ ये यहाँ पे राइटर ये बताना चाह रही हैं कि क्या ये जस्टिफाई करता है। जैसे कुछ लोग बोलेंगे, राइटर कह रहे हैं कि मदर्स के लिए प्रैग्मेटिक ग्राउंड्स है, ठीक है, क्योंकि मदर्स जो है वो ज़्यादा डायरेक्ट रिस्पॉन्सिबल होती हैं केयर गिवर अपने बच्चे के लिए एज कंपेयर फादर के लिए। तो यहाँ पे राइटर यहाँ थोड़ी बोल रही हैं कि ये चीज़ जो है लेजिटिमेसी नहीं है और ये एक इनइक्विटेबल नॉर्म्स को जो है ज़्यादा बढ़ावा देता है, क्योंकि ओवरऑल जो है बर्डन है, स्पेशली जो अगर वर्किंग वुमेन हो गई तो वो घर का भी काम करना है, उसे हाउस होल्ड का काम भी करना है, बच्चों की केयर भी करनी है, खुद के ऑफिस का भी काम करना है, तो ये डबल ट्रिपल बर्डन पड़ जाता है एक वुमेन्स को, भले उसके पास कितनी ही छुट्टियाँ क्यों ना हो, ठीक है। तो यहाँ पे जो है इस चीज़ के बार बार बोल रही हैं। और अगर हम बात करते हैं तो जैसे ये एक्स्ट्रा वर्क वगैरह, ठीक है, इसी चीज़ का ये बोल रही है। अब जैसे इन्होंने बोला है कि यहाँ पे केस उठा हुआ है हिमाचल प्रदेश में, वहाँ पे एक एम्प्लॉयर ने सीसीएल को कैंसिल आउट कर दिया। तो उस समय जो है सुप्रीम कोर्ट ने ये केस सुप्रीम कोर्ट पे गया, तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि देखिए आप अगर आप कैंसिल आउट कर रहे हैं अपने लीव को तो ये कॉन्स्टिट्यूशनल राइट का वॉयलेशन है।
ठीक है, एम्प्लॉय को जो है रिसेंटली गवर्नमेंट एम्प्लॉय इन हिमाचल प्रदेश को छुट्टियां देने से मना कर दिया था। तो ये इन्होंने बोला था कोर्ट ने कि कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स का वायलेशन है अगर गवर्नमेंट एम्प्लॉयर को ये छुट्टियां नहीं दी जा रही हैं। तो यहाँ राइट, राइटर वापस ये क्वेश्चन पूछ रही हैं कि अगर ये, अगर ये जो है गवर्नमेंट ये मानती है कि वुमेंस को जो है छुट्टियाँ देना यानी केयर की छुट्टियाँ देना अगर कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है तो, तो सभी वुमेंस को मिलनी चाहिए, ठीक है। वाई, क्योंकि स्पेसिफिक वुमेन्स और छोटे लेवल पे ही क्यों, यही चीज़ जो है बार बार बोलती हैं। जैसे यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ओवरऑल राइटर ये बता रही हैं कि अगर आप मैटरनिटी बेनिफिट देख लो, चाहे पोस्ट प्रिवेंटिव जो पॉश है, preventive of sexual harassment act है, ये तभी अप्लीकेबल होता है इंडिया में जब दस से ज़्यादा एम्प्लॉयर किसी भी फील्ड में काम कर रहे हों, ठीक है। और जबकि सबसे दुख की बात यह है कि इंडिया में नाइन्टी एट फर्म्स ऐसे हैं जहाँ पे लेस देन टेन एम्प्लॉय ही काम करते हैं। तो चाहे वुमेंस अगर वह तीन काम कर रही है, पाँच काम कर रही है, वहाँ पे ये जो मैटरनिटी बेनिफिट है और पॉश एक्ट है वो अप्लाई नहीं होता, ठीक है। तो इस तरीके से जो है और यहाँ पे जो है यूनिकॉर्पोरेटेड एंटरप्राइजेस की सर्वे निकली थी दो हज़ार पंद्रह सोलह की, जिसमें इन्होंने बताया था कि यहाँ पे जो है आप बात करोगे एक से डेढ़ ही एंटरप्राइजेज ऐसे हैं जहाँ पे दो से ज़्यादा वुमेंस काम करती है। सिक्सटी वन परसेंट ऐसे एंटरप्राइजेज हैं जहाँ वन वर्कर ही काम करता है और थर्टी फाइव परसेंट ऐसे हैं जहाँ पे दो से पाँच वर्कर्स काम करते हैं। तो ओवरऑल अगर आप देखोगे ना तो टेन वर्कर वाले, टेन वर्कर जहाँ काम कर रहे हो एंटरप्राइजेस, ऐसे बहुत ही कम है इंडिया में, ठीक है। तो यहाँ पे और इसके साथ साथ एनुअल सर्वे ऑफ इंडस्ट्री ने भी ये बात बताई कि टोटल थर्टी परसेंट ही ऐसे हैं जहाँ पे दस परसेंट काम करते हैं, रेदर देन बाकी सारे जो ऐसे हैं जहाँ पे दस परसेंट से कम ही, दस से लोग कम ही काम करते हैं। तो सीधा सीधा जो आपका मैटरनल लीव है, आपका जो पॉश एक्ट है, ये अप्लाई नहीं होगा, चाहे वुमेन एक हो चाहे वो दो है, है तो वुमेन ही ना है, तो सेफ्टी है, तो वहाँ पे राइट्स तो राइट्स की तो बात होती है। और जिस तरीके से अगर सुप्रीम कोर्ट ने कॉन्स्टिट्यूशन राइट की बात करी है तो क्या इन वुमेन्स के लिए नहीं है? तो यही चीज़ जो है बार बार राइट घुमा के बता पूछना चाह रही हैं, ठीक है। तो और इसी तरह से अगर आप प्राइवेट सेक्टर्स की बात करोगे तो वहाँ पे तो और बायस्ड होता है, ठीक है। वुमेन्स की हायरिंग भी जो है वो बहुत कम होती है प्राइवेट सेक्टर्स में, क्योंकि उन्हें लीव वगैरह, मैटरनिटी, पॉश, इन सब चीज़ों को देने की वजह से। तो यहाँ पर जो है गवर्नमेंट को ये बार बार कह रही है कि वुमेन री अगर राइट्स की बात करें तो हमें यहाँ चेंजेस करने की ज़रूरत है। तो चेंजेस में वो है ना तीन आर की बात कर रही हैं। कौन कौन से तीन आर हैं? जैसे वो तीन आर में ये बोल रही हैं कि पहली बात तो आपको रिकॉग्नाइज करना है वुमेंस को, उसके बाद रिड्यूस करने हैं प्रेशर्स को और रीडिस्ट्रीब्यूट करना है उनकी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है चाइल्ड केयर की। अब रीडिस्ट्रीब्यूट के लिए उन्होंने बोला है कि देखिए ये फैमिली की भी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है चाइल्ड केयर करने के लिए। तो यहाँ पे जो है आप चाइल्ड केयर के लिए काफ़ी ज़्यादा multiple complex daily repetitive physical और इमोशनल टास्क होती है, उसको आप जो चीज़ें एक वुमेन को टायर्ड टायर्ड कर देती है, तो इस चीज़ को जो है डिस्ट्रीब्यूट करने की ज़रूरत है काम को, ठीक है। एक मिनट, अब इस काम को कैसे जो है रिड्यूस किया जाए, तो रिड्यूस करने के लिए इन्होंने बोला है कि हाउस, एक तो हाउस होल्ड मेंबर्स को भी जो है काम शेयर करना चाहिए। इसके साथ साथ अगर हम बात करें जो फादर है, ठीक है, जो बच्चे के फादर हैं उन्हें भी आपस में शेयर करनी चाहिए कि हाउस होल्ड के काम में। और इसके अलावा अगर आप रूरल और अर्बन की बात करोगे तो अब जो है क्वालिटी, अफोर्डेबल और रिलायबल चाइल्ड केयर जो है अपने आसपास जो ट्रस्ट वर्दी हो उनको वो हायर करे, ठीक है। और स्पेशली जो है प्ले, जो प्राइवेट प्लेयर्स हैं वो इस पर जो है प्रोवाइड करवा सकते हैं, गवर्नमेंट और प्राइवेट प्लेयर्स दोनों ही। तो इन जैसी चीज़ों पर जो है काम करने की ज़रूरत है, क्योंकि बच्चे जो हैं आने वाले टाइम पे फ्यूचर होते हैं, वर्क, वर्क फोर्स वही होता है, और मदर की जो बर्डन्स है चाइल्ड केयर के टूवर्ड्स उसको कम करने की ज़रूरत है, ठीक है, जो कि सोशल नीड है एक, ठीक। तो नेक्स्ट आर्टिकल पे चलते हैं। देखिए नेक्स्ट एक्सप्लेनेशन आर्टिकल में है ना, एक तो ये है कि हंगूर सबमरीन है ये, ठीक है, किसका है ये, चाइना का है, और चाइना ने किसको दिया है, पाकिस्तान को दिया है। इसके आठ क्लासिफिकेशन होते हैं इस हंगूर सबमरीन के, उसमें से पहला जो है इसने दिया है, और 2028 तक ये बात चल रही है कि ये सबको जो है आठ के आठ सेट को ये देगा चाइना को, ठीक है। और यहाँ पे जो है ये चाइ ये हंगूर जो है हमारा 1971 में जब वॉर हुआ था इंडिया के साथ चाइना का आईएनएस कुकरी के साथ, तब ये था हंगूर, पीएनएस हंगूर, ठीक है। और अगर हम इसकी बात करेंगे तो हंगूर की अगर हम आ, हमारे पास जो इंडिया के पास है वो कालवरी है, ठीक है, कालवरी क्लास है सबमरीन हमारे पास। तो सेम इंडिया ने कहाँ से लिया है, फ्रेंच से लिया है, स्कॉर्पियन क्लास है उसकी, ठीक है। और अभी इंडिया के पास छः कालवरी क्लास सबमरीन है और तीन बचे हुए जो हैं वो कम से कम 2023 तक इंडिया के पास आ जाएगा, ठीक है। थोड़ा सा ये कंपैरिजन है, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन हाँ सबमरीन्स किसका है आप ये एक बार देख लीजिएगा, क्योंकि एग्जाम में सीधा सीधा आ सकता है कि ये किसका है, ये किसका है। और नेक्स्ट आर्टिकल में देखते हैं तो देखिए यहाँ पे क्या है, पैटागोनिया जो है सिटी है, वहाँ पे क्या होता है कि 90 मिलियन पुराना जो है हर्बीवोरस डायनासोर की जो है फॉसिल्स मिले हैं, ठीक है। यहाँ पे जो पैलियोलॉजिस्ट हैं उन्होंने ये पैलियोलॉजिस्ट है इन्होंने रिसर्च की अर्जेंटीना में, ठीक है। और फॉसिल रिच देख लीजिए, और बाकी यही ठीक है। और इसके अलावा एक आर्टिकल यहाँ पे जो है रीपोल्स के बारे में है। तो देखिए इसमें क्या हुआ है, अभी इलेक्शंस चल रहे हैं नाइनटीन अप्रैल से, लेकिन अभी है ना मणिपुर में ग्यारह पोलिंग स्टेशन और अरुणाचल में एट पोलिंग स्टेशन में ऐसा हुआ है कि इलेक्शंस को रिकंडक्ट करने की बात चल रही है। अप्रैल ट्वेंटी टू और अप्रैल ट्वेंटी फोर जो है जो रिपोल होगा, हो चुका होगा, ठीक है। इसके अलावा अभी मध्य प्रदेश में अप्रैल नाइन को क्या हुआ है कि बैतूल बैतूल लोकसभा कॉन्स्टिट्यूएंसी से एक पर्सन की डेथ हो गई थी। तो इन्होंने कहा कि वहाँ जो है अप्रैल, पहले तो बोला अप्रैल 26 को री इलेक्शंस होगा, लेकिन अब जो है डेट शिफ्ट करके मई ट्वेंटी सेवन सॉरी मई सेवन कर दिया है। तो बात यहाँ आ जाती है कि अगर क्या हमारे इंडियन लॉ जो है अलाउ करता है इस तरीके से, अगर किसी की डेथ हो जाती है कॉन्स्टिट्यूएंसी के पर्सन की, या कुछ और जैसे पुलिंग के कैप्चर, जो बूथ पुलिंग है उसकी कैप्चरिंग हो जाती है, या कुछ फ्रॉड होता है तो उसके कुछ एक्शंस है, तो उसी बारे में यहाँ बताया गया है। तो देखिए इंडियन इलेक्शन लॉ जो होता है वो फ्रेमवर्क प्रोवाइड करवाता है इस तरह के सिचुएशंस को हैंडल करने में। तो सबसे पहले है अगर बाई चांस ईवीएम का हाईजैक हो जाता है तो सेक्शन 58 है, किसके अंडर में है, रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट 1951 के तहत सेक्शन एट फिफ्टी एट है, जो अगर वोट को वॉइड या इनवैलिड कर सकता है, कब, कुछ कंडीशंस दे रखी हैं, जैसे अगर मान लीजिए किसी भी अनऑथराइज पर्सन ने अनलॉफुली जो है ईवीएम को ले लिया हो, या फिर ईवीएम का जो है डिस्ट्रॉय कर दिया हो, लॉस कर दिया हो, या डैमेज कर दिया, या टेम्पर कर दिया हो, उसको तोड़ दिया हो, ठीक है, या फिर ईवीएम के दौरान जो है मशीनरी में कुछ थोड़ी जो है फेलियर ही हुई है अगर रिकॉर्डिंग के टाइम पे, तो उस समय क्या होता है कि जो उस समय वहाँ का जो रिटर्निंग ऑफिसर होगा वो सबसे पहले इलेक्शन कमिश्नर ऑफ इंडिया को जो है इन्फॉर्म करेगा, और वो तुरंत चीफ इलेक्शन कमिश्नर को इन्फॉर्म करके क्या डिसाइड होगा, पोल को जो है कैंसिल आउट करके जो है अब न्यू पोल की जो है डेट फिक्स कर दी जाएगी कि भैया अब नया इलेक्शन जो है डेट रिलीज़ होगा, ठीक है। तो और इसके साथ साथ जो है इसमें जो है राइटर बता रहे हैं कि कि जो जो कंटेस्टेंट जो कैंडिडेट थे उन्हें जो है रिटर्न फॉर्म में नोटिस भी दे दिया जाएगा और पब्लिकली जो है ये अनाउंस कर दिया जाएगा कि किस डेट को जो है इलेक्शंस होंगे, ठीक। और इसके अलावा जो है, और इसके बाद अगर बाई चांस मान लीजिए वहाँ इलेक्शंस हो चुके थे तो लोगों के हाथों में जो है इंक भी लगता है, आपको पता है, तो वापस अगर इलेक्शन होते हैं तो क्या करते हैं कि लेफ्ट साइड के जो आपका फोर फिंगर होता है उसी में इंक लगता है, तो जब दूसरी बार इलेक्शन होगा ना तो जो मिडिल फिंगर होता है, लेफ्ट का जो मिडिल फिंगर है उसमें इंक लगाया जाएगा, ठीक है। तो ये प्रोविजंस हैं, किसमें है, रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट 1951 के 58 सेक्शन, सेक्शन 58 में ये मेंशन है, ठीक है। और अगर और यही चीज़, और अगर बाई चांस मान लीजिए बूथ के कैप्चरिंग हो जाती है, कोई जो गुंडे वगैरह हैं लोकल या कुछ भी हैं, जो अगर वो कैप्चर उठा के ले जाते हैं तो क्या होता है, अब जैसे कुछ एक्टिविटीज़ बताइए, कैप्चरिंग का मतलब क्या है, जैसे अगर पोलिंग स्टेशन को ही सीज़ कर लिया किसी ने, या अफेक्ट किया है कंडक्ट ऑफ इलेक्शंस को, है ना, वहाँ के लोगों को डिस्टर्ब किया है, या फिर वहाँ के सपोर्टर्स को जो है बहुत ज़्यादा पोसेशन है वो अपने वहाँ के लोगों को, या किसी को जो है इन्होंने प्रिवेंट या रोका है, थ्रेटन डराया है, तो इस तरह की चीज़ें अगर सीज या काउंटिंग प्लेस को ही सीज़ कर दिया हो, तो इन जैसी चीज़ों के टाइम पे क्या होगा कि वहाँ का जो अगर ये सब चीज़ें होती हैं तो अगर किसी ले मैन ने किया है, आम आदमी ने किया है, तो एक से तीन साल की सज़ा होगी। अगर ये काम पब्लिक सर्वेंट ने किया है तो तीन से पाँच साल की सज़ा होगी। ये किसके लिए है, ये है आपके बूथ कैप्चरिंग का, ठीक है। हाईजैक का अलग है, याद रखिएगा, हाईजैकिंग का अलग है और बूथ कैप्चरिंग का अलग है, ठीक है। और अंडर 58 सेक्शन ए के तहत ये क्या है, एडजर्नमेंट ऑफ पोल और counter mandating of election on the ground of booth capturing of representative people act के तहत ये मेंशन है। और इसमें ऑफिसर कौन होगा, प्रेसिडेंट ऑफिसर जो है सबसे पहले क्या करेगा, ये इस चीज़ को जो है आरओ को बताएगा, ठीक है। प्रेसिडेंट ऑफिसर जो है पहले आरओ को बताएगा, आरओ ईसी या इलेक्शन कमिश्नर ऑफ इंडिया को बताएगा, और इलेक्शन कमिश्नर ऑफ इंडिया जो है यहाँ पे चीफ इलेक्शन कमिश्नर को वो जो बता के न्यू डेट जो है वो डिसाइड की जाएगी, ठीक है। यहाँ पे जो हाईजैकिंग था वहाँ पे आरओ ही सबसे मेन काम कर रहा था, यहाँ पे सबसे पहले जो है प्रेस, प्रेसिडेंट ऑफिसर जो है काम करेगा, ठीक है।
और इसके बाद जो है अगर अनफोरसीन हो जाता है, जैसे फॉर एग्जांपल जैसे एक्सपेक्ट नहीं था, जैसे नेचुरल कैलमिटी आ जाती है, फ्लड आ जाता है, या फिर कोई डैमेज हो जाता है, या इंटरप्शन हो जाती है, obstruction due to any riot, या कोई ओपन वायलेंस हो गया, पॉलिटिकल पार्टी के द्वारा कोई स्ट्राइक किया गया, ठीक है, तो उस समय क्या होता है, तो उस समय क्या होता है कि कम से कम दो घंटे के लिए आसपास टू आवर्स के लिए जो है चीज़ों को रोक दी जाती हैं, और जिन जिन्होंने वोटिंग नहीं दी है उसके बाद जो है उन लोगों को परमिट किया जाता है वोट करने के लिए, ठीक है, अगर अगर ऐसा लगता है कि चीटिंग वगैरह नहीं हुई है तो। और डेथ ऑफ कैंडिडेट, अगर बाई चांस मान लीजिए कि कोई कैंडिडेट है उसकी डेथ हो गई है तो उसका भी प्रोविजन है as per section 52 of representative people act 1996 में ये बोला गया था कि अगर पार्टी की जो है डेथ हो जाती है जैसे, तो लेकिन उससे पहले है ना डेथ जो कैंडिडेट की है वो वो कैंडिडेट या तो नेशनल पार्टी से होना चाहिए या फिर वो स्टेट पार्टी से होना चाहिए, ठीक है। तो ये चीज़ें जो है सबसे मेन चीज़ है। और तब भी है कि अगर बाई चांस वो जो कैंडिडेट है जिस दिन नॉमिनेशन देना था, नॉमिनेशन देते ना, जैसे एक पार्टी है कि ये नॉमिनेट करती है कि हमारा ये बंदा इस कॉन्स्टिट्यूएंसी से खड़ा होगा, ये बंदा इस कॉन्स्टिट्यूएंसी पे है, है ना, तो नॉमिनेशन के ग्यारह बजे से पहले, अगर सुबह के ग्यारह बजे से पहले भी डेथ हो जाती है तब भी जो है चीज़ें बदल जाती हैं, वापस री इलेक्शंस की चांसेस होते हैं, ठीक है। और इस तरीके से जो है नॉमिनेशन जो है उस तो क्या होगा उसमें जो है इलेक्शन इलेक्शन तो नहीं हुए, लेकिन नॉमिनेशन जो है आने वाले सात दिन बाद टाल दिया जाता है उसको, ठीक है। और फिर उसके बाद क्या होता है कि फ्रेश लिस्ट जो है तैयार करी जाती है नए कैंडिडेट्स की। और इसी तरीके से जो है ये देखिए, वैसे ये चार्ज तो सारा डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर के अंडर में ही होता है। और अभी रिसेंटली जो है आपके मान लीजिए कि जो बैतूल है वहाँ पे भी एक दिन पहले ही जो है लास्ट डे में विड्रॉ कर दिया था किसी कैंडिडेट ने, क्योंकि उनकी डेथ हो चुकी थी। और ऐसे ही मुरादाबाद लोकसभा में तो ऐसा हुआ कि वोटिंग के बाद उनकी डेथ हो गई है, तो इस वाले कंडीशन में तो ये बोला है मुरादाबाद वाले केस में तो अगर वो कैंडिडेट जीत जाएगा तो वापस इलेक्शन होगा, क्योंकि जीतने के बाद भी वो जो है वो तो जिंदा ही नहीं है, है ना। अगर वो अगर वो जीतता है तो वापस इलेक्शन होगा, नहीं तो अगर कोई और कैंडिडेट है तो फिर इलेक्शन नहीं होगा मुरादाबाद में। तो ये एक।